Hello guys, welcome to economic classes. Topic Phillips curve. इस टॉपिक के मेन पॉइंट से introduction, Phillips curve in short run, Phillips curve in long run, neo classical version, importance of Phillips curve, limitations of Phillips curve. Start करते हैं। सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। एक ब्रिटिश अर्थशास्त्री ए डब्ल्यू फिलिप्स ने मूल्य के स्तर और रोजगार के बीच के संबंध का अध्ययन 1958 में किया था। फिलिप्स कर्व बेरोजगारी की दर और मौद्रिक मजदूरी की दर में होने वाले परिवर्तन के बीच के संबंध की व्याख्या करता है। यूके में 1862 से 1957 तक फिलिप्स ने बेरोजगारी की दर और मुद्रा के लिए मजदूरी की दर में होने वाले चेंजेस के बीच के आंकड़ों का विश्लेषण किया था। फिलिप्स ने यह बताया कि जो बेरोजगारी की दर और मौद्रिक मजदूरी में वृद्धि की दर नीची रहती है और इसके विपरीत जब बेरोजगारी कम होती है यानी कि एम्प्लॉयमेंट कम होता है तो मौद्रिक मजदूरी में वृद्धि की दर ऊंची होती है। प्रोफेसर फिलिप्स ने निष्कर्ष निकाला कि जब बेरोजगारी नीचे होती है यानी कि बेरोजगारी कम होती है तो मजदूरी की दर में तेजी से वृद्धि होती चली जाती है और बेरोजगारी अधिक होने से मौद्रिक मजदूरी गिरती है। जब एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा होता है तो लोग कम मजदूरी पर भी काम करने को तैयार हो जाते हैं और मजदूरी की दर उस समय अपरिवर्तित रहती है जब बेरोजगारी 5.5% होती है। अब हम देखते हैं फिलिप्स कर्व का रेखा चित्र के द्वारा क्या स्पष्टीकरण किया गया, क्या डायग्राम इसका बनाया गया है। इसको टेबल के माध्यम से भी आपको समझाया गया है। एक साइड मुद्रास्फीति की दर को परसेंटेज में दिखाया गया और दूसरी साइड बेरोजगारी की दर को परसेंटेज में दिखाया गया है। जब मुद्रास्फीति की दर 20% है तो बेरोजगारी की जो दर है वो 5% है। जैसे जैसे मुद्रास्फीति की दर कम होती जाती है बेरोजगारी की दर बढ़ती चली जाती है। डायग्राम में दिखाया गया है ओ वाई एक्सिस पर inflation को दिखाया गया है और ओ एक्स पर unemployment को दिखाया गया है। डायग्राम से पता चल रहा है कि यदि मुद्रास्फीति की दर 20% है तो बेरोजगारी की दर 5% है और जब बेरोजगारी की दर बढ़कर 8% हो जाती है तो प्राइजेस की वृद्धि की दर जो है वो घटकर 15% रह जाती है। फिलिप्स कर्व का उपयोग मुद्रास्फीति और बेरोजगारी के बीच के वस्तु विनिमय की स्थिति को समझाने के लिए तैयार किया गया है। प्रोफेसर सैमुअल्सन और प्रोफेसर सोलो ने जो फिलिप्स कर्व को अमेरिका में लागू किया था और उन्होंने यह निष्कर्ष निकाला कि कीमतों में स्थिरता रखने के लिए बेरोजगारी की दर को 5.5% होना आवश्यक है। नेक्स्ट पॉइंट है Phillips curve in short run, लघु अवधि में फिलिप्स कर्व। फिलिप्स वक्र एक आर्थिक मॉडल है, यानी कि एक आर्थिक मॉडल है जिसका नाम विलियम्स फिलिप्स के नाम पर रखा गया है, जो कि एक इकोनॉमी के भीतर बेरोजगारी में कमी और मुद्रास्फीति की दर में होने वाली वृद्धि को बताता है। शॉर्ट रन यानी कि लघु अवधि शब्द उस समय की अवधि को बताता है जिसमें प्रोडक्शन के कम होने से एक तरह से संशोधित उसको नहीं किया जा सकता। जैसे कि यदि कोई प्रोडक्शन के जो फाइव साधन होते हैं, श्रम, पूंजी, भूमि, इनमें से यदि कोई भी एक तत्व कम हो जाता है तो हम प्रोडक्शन में सुधार नहीं कर पाते हैं। अल्पकालीन फिलिप्स वक्र को अल्पकालीन वस्तु विनिमय में भी बताया गया है। यह कर्व मुद्रास्फीति और बेरोजगारी की दर के बीच के होने वाले संबंध को बताता है। प्राकृतिक बेरोजगारी और मुद्रास्फीति की अपेक्षित दर में परिवर्तन नहीं होता है, इन्होंने बताया है। गवर्नमेंट के लिए यह जरूरी है कि वे अपने उद्देश्य को प्राप्त करें और यह उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण भी है। लेकिन ये इकोनॉमिक उद्देश्य किसी निकट से संबंधित होते हैं और एक आंदोलन दूसरे में विपरीत आंदोलन का कारण बन जाता है। फिलिप्स कर्व जो है बेरोजगारी और मुद्रास्फीति के बीच का संबंध को बताता है। यह आपको बार बार समझाया जा रहा है। यह संबंध 1861 से 1957 तक बेरोजगारी और मजदूरी के स्तर में बदलाव पर किए गए अवलोकनों पर आधारित था। उन्होंने बताया कि बेरोजगारी और मुद्रास्फीति के बीच एक व्यापार बंद था, यानी कि व्यापार नहीं हो रहा था, ताकि बेरोजगारी को कम करने के लिए गवर्नमेंट के द्वारा किए गए किसी भी प्रयास से मुद्रास्फीति बढ़ने की संभावना उत्पन्न हो सके। डायग्राम में दिखाया गया है आपको वही ओ वाई पर inflation को और ओ एक्स पर unemployment को दिखाया गया है। इसमें दिखाया गया है जब इकोनॉमी में कम बेरोजगारी हो रही होती है तो मुद्रास्फीति की दर अधिक होती है। डायग्राम दिखाया गया है जो आपको उसमें ओ वाई पर inflation को परसेंटेज में दिखाया गया है और ओ एक्स पर unemployment को परसेंटेज में दिखाया गया है। जब इकोनॉमी में कम बेरोजगारी होती है तो उसके साथ मुद्रास्फीति की दर अधिक होती है। जैसे कि डायग्राम में दिखाई दे रहा है जब unemployment कम है यानी कि ओ यू पर है तो मुद्रास्फीति ओ आई पर दिखाई दे रहा है। हालांकि जब बेरोजगारी बढ़कर ओ you one हो जाती है तो मुद्रास्फीति घटकर ओ I one हो जाती है। 2008 में हाल ही के क्रेडिट संकट तक कई इकोनॉमी कम मुद्रास्फीति और कम बेरोजगारी दोनों का अनुभव कर रही थी। टेक्नोलॉजी में सुधार होने की वजह से लागत कम हुई और इंपोर्ट वस्तुओं के प्राइजेस कम होते चले गए। इसके लिए जिम्मेदार माने जाने वाले दो ही कारक थे, केवल मुद्रास्फीति और बेरोजगारी की दर। अब आता है next point, Phillips curve in long run. Long period में जो वर्कर्स होते हैं वे सभी परिवर्तनशील होते हैं, लेकिन अब प्रत्येक व्यक्तिगत फर्म जो इंडिविजुअल फर्म है उसके पास अधिक पूंजी खरीदने या नए नए टेक्नोलॉजी को यूज़ करने के लिए कम पूंजी लगाने का विकल्प विद्यमान था। लॉन्ग पीरियड में जो इकोनॉमी है वो मुद्रास्फीति की मूल दर पर वापस आ जाती है और लॉन्ग पीरियड होता है जो दीर्घ अवधि का समय होता है, उस कंडीशन में कोई भी वस्तु विनिमय नहीं होता है। बेरोजगारी की मूल दर मुद्रास्फीति की दर के किसी भी संयोजन के साथ इकोनॉमी में उपस्थित होती है। डायग्राम दिखाया गया है, वही उसमें डायग्राम में ओ वाई पे inflation है और ओ एक्स पर unemployment को दिखाया गया है। लॉन्ग पीरियड में फिलिप्स कर्व की को एक वर्टिकल लाइन के द्वारा दिखाया गया है। जो प्रोडक्शन है उसका जो स्तर है वो चेंज नहीं होता है। जब मुद्रास्फीति की दर कम होती है तो बेरोजगारी की दर भी गिर जाती है। फ्रीडमैन के अनुसार दीर्घकालीन फिलिप्स कर्व अर्थात यूएन यानी कि unemployment बेरोजगारी की प्राकृतिक दर पर लंबवत होता है। इस प्रकार स्पष्ट है कि नीति निर्माताओं के लिए बेरोजगारी की दर को कम करने के लिए मांग को प्रोत्साहन करने के लिए कुछ नीतियों को अपनाना चाहिए, उनकी हेल्प लेनी चाहिए और लॉन्ग पीरियड में मुद्रास्फीति की दर और बेरोजगारी की दर के बीच में कोई भी वस्तु विनिमय नहीं होता है। आप डायग्राम में देख रहे हैं कोई भी वस्तु विनिमय नहीं होता है। अब हम देखते हैं next point, neo classical version या मॉडिफिकेशन इन फिलिप्स कर्व। अर्थशास्त्रियों ने फिलिप्स कर्व की आलोचना की है और कई जगह पर इसमें संशोधन भी किया है, उसमें सुधार भी किया है। उनका मत है कि फिलिप्स कर्व शॉर्ट पीरियड से संबंध रखता है और ये स्थिर नहीं होता है। यह inflation की प्रत्याशाओं में चेंजेस के साथ धीरे धीरे सर जाता है और लॉन्ग पीरियड में स्फीति और रोजगार के बीच कोई भी विनिमय नहीं होता है। अब फिलिप्स वक्र के संबंध में प्रोफेसर टॉबिन ने अपने व्यूज दिए हैं। जेम्स टॉबिन का विचार था कि एक निश्चित सीमा तक तो फिलिप्स वक्र विद्यमान रहता है, परंतु इकोनॉमी में विस्तार होने के साथ साथ जब एम्प्लॉयमेंट में वृद्धि होती जाती है तब यह कर्व और भी अधिक नाजुक बन जाता है और यह अदृश्य सा हो जाता है। टॉबिन का फिलिप्स वक्र विकुंचित आकृति का होता है, यानी कि निक्ड शेप का होता है। टॉबिन की धारणा है कि अधिक मजदूरी के लिए मांग का बढ़ना नहीं बल्कि वह तो श्रम बाजार की अपूर्णता के कारण ही उत्पन्न होता है। डायग्राम में भी दिखाई दे रहा है कि जो बेरोजगारी है उसका एक भाग सामान्य फिलिप्स वक्र से होता है और शेष भाग वर्टिकल होता है। प्रोफेसर सोलो ने भी अपने व्यू दिए हैं। सोलो का भी कोई दृष्टिकोण है। सोलो का दृष्टिकोण है कि फिलिप्स कर्व मुद्रास्फीति की सभी दरों पर वर्टिकल नहीं होता है। जैसे कि टॉबिन ने बताया है, सोलो का विचार है कि यह कर्व inflation की पॉजिटिव दरों पर वर्टिकल और inflation की नेगेटिव दरों पर हॉरिजॉन्टल होता है। अब डायग्राम में दिखाया गया है कि एलपीसी का जो आधार यह है कि वह भारी बेरोजगारी अथवा मुद्रा संकुचन की स्थिति में भी मजदूरी दर पर नीचे की ओर होती है। एलपीसी यानी कि लॉन्ग रन फिलिप्स कर्व। निष्कर्ष है कि अधिकांश अर्थशास्त्री यह स्वीकार करते हैं कि बेरोजगारी के फोर परसेंट की दर पर फिलिप्स कर्व वर्टिकल हो जाता है और बेरोजगारी और मुद्रास्फीति का सह संबंध समाप्त हो जाता है। इस तरह अर्थशास्त्रियों ने वर्टिकल फिलिप्स कर्व को मान्यता प्रदान की है। अब चित्र में भी दिखाया गया है कि यदि फिलिप्स कर्व की स्थिति पीसी है, जहां श्रम उत्पादकता की दर और मजदूरी की दर ई बिंदु पर समान है, तो हम उस कीमत स्थिरता और पूर्ण रोजगार की स्थिति को प्राप्त कर सकते हैं। और यदि फिलिप्स कर्व यानी कि पी सी वन है तो या तो कीमत स्थिर रहेगी अथवा अधिक बेरोजगारी होगी, अर्थात इन दोनों में से एक कंडीशन का चयन करना होगा। प्रोफेसर फ्रीडमैन ने फिलिप्स कर्व की नीतियों के निर्माण में उपयोगिता के केवल शॉर्ट पीरियड में ही उसको प्रतिपादित किया है, क्योंकि उनका मानना है कि फिलिप्स कर्व के वर्टिकल आकार के कारण लॉन्ग पीरियड में बेरोजगारी की दर को प्रभावित नहीं किया जा सकता। Importance of the Phillips curve. Phillips वक्र फिलिप्स द्वारा विकसित एक आर्थिक अवधारणा है जिसमें कहा गया है कि महंगाई दर और बेरोजगारी एक स्थिर और विपरीत संबंध है। सिद्धांत में दावा किया गया है कि आर्थिक विकास के साथ महंगाई दर आती है, जिससे अधिक रोजगारों का सृजन होता है, निर्माण होता है और बेरोजगारी कम होती चली जाती है। फिलिप्स वक्र के निष्कर्ष आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के उद्देश्य से नीतियों को दृढ़ता से प्रभावित करते हैं। फिलिप्स वक्र मुद्रास्फीति और बेरोजगारी के बीच व्यापार बंद का प्रतिनिधित्व करते हैं। फिलिप्स वक्र का उचित विश्लेषण भी देश में रोजगारों की स्थिति को स्पष्ट तस्वीर दे सकता है। फिलिप्स वक्र उदासीनता वक्र की सहायता से मुद्रास्फीति और बेरोजगारी के एक इष्टतम स्तर को चुनने में सुविधा प्रदान करता है, अनुकूलतम स्तर को चुनने में सुविधा प्रदान करता है, क्योंकि यह मुद्रास्फीति और बेरोजगारी के अनुकूलतम स्तर के संयोजन के विश्लेषण में हेल्प करता है। फिलिप्स वक्र की प्रगति दीर्घकालिक विकास की प्रक्रिया में सहायता कर सकती है। Limitations of Phillips curve. Phillips वक्र की सीमाएं। फिलिप्स कर्व केवल कीमतों, मजदूरी और कीमतों के बीच के संबंध को बताता है। मजदूरी कंपनी की उत्पादन लागत के प्रमुख तत्वों में से एक होती है। नेक्स्ट, फिलिप्स वक्र कीमतों पर मजदूरी के एकमात्र प्रभाव पर भी विचार करता है और मजदूरी पर कीमतों के प्रभाव की उपेक्षा करता है। नेक्स्ट, फिलिप्स कर्व मुद्रास्फीति को देश की आंतरिक समस्या मानता है। मुद्रास्फीति का संबंध घरेलू श्रम बाजार से है। वर्तमान में मुद्रास्फीति का संबंध न केवल आंतरिक देश से है बल्कि यह एक अंतर्राष्ट्रीय घटना भी है। इसी के साथ ये टॉपिक यहीं कंप्लीट होता है।